डोनाल्ड ट्रंप जो पूर्व राष्ट्रपति हैं, प्रेसिडेंट हैं कहाँ के, यूएसए के, उन्होंने शी जिनपिंग के लिए तानाशाह वर्ड यूज किया था और इसी वर्ड को एक बार फिर से, है ना, जो बाइडन ने भी वर्ड यूज किया है तानाशाह। तानाशाह का मतलब क्या है? डिक्टेटर, मतलब वो अपनी मनमानी करते हैं पूरे वर्ल्ड में। और ये बात तो जग जाहिर है कि चाइना हमेशा अपनी बातों को मनवाने की कोशिश करता रहता है। इसी बीच आपने देखा होगा कि ये एक बहुत अच्छा संकेत है, लम्हा है, जिसमें शी जिनपिंग जो बाइडन से मिले और जब वो मिले तो एक डिक्टेटरशिप की तरह ही, है ना, उन्होंने बिहेव किया। कैलिफोर्निया के एक एस्टेट में जब दोनों वर्ल्ड के लीडर चहलकदमी कर रहे थे तो उनकी तस्वीर काफ़ी वायरल हुई और जिसे देखकर आप भी, है ना, अच्छा महसूस करेंगे। दोनों नेताओं के बीच मुलाकात कुछ इस तरह हुई जिससे चीनी मीडिया में ये तस्वीर सुर्खियों में छा गई। चीन इस सम्मेलन को ऐतिहासिक बता रहा है। चीन के सबसे बड़े सरकारी अखबार पीपल्स डेली ने दोनों नेताओं के बीच चार घंटों तक हुई द्विपक्षीय वार्ता के, है ना, ये लम्हे चीन अमेरिका संबंधों के लिए नया शुरुआती बिंदु करार दिया है। सोशल मीडिया पर कई सारे चीनी कह रहे हैं कि दोनों देशों के बीच ऐसा रिश्ता होना चाहिए जिससे दोनों देशों को लाभ मिल मिले और लाभ मिल रहा हो। नवंबर 2022 के बाद दोनों देशों के राष्ट्रपतियों ने, प्रेसिडेंट्स ने आपस में ये मुलाकात की। यह बैठक ऐसे समय में हुई है जब अमेरिका चीन संबंध काफ़ी ख़राब दौर से गुजर रहे हैं और खराब दौर में पहुँच चुके हैं। ताइवान और चीन दक्षिण चीन सागर पर चीन के दावे के चलते और चीन को तकनीक का निर्यात रोकने के अमेरिकी फैसले के कारण पहले से ही खराब चल रहे संबंध <clears throat> इस साल फरवरी में जासूसी करने वाले गुब्बारे के कारण और बिगड़ गए थे। इस साल अमेरिका के कई वरिष्ठ अधिकारियों ने चीन का दौरा किया और रिश्तों को सामान्य करने की कोशिश भी की। इसके बाद Asia Asia Pacific Economic Cooperations APEC सम्मेलन के इतर दोनों राष्ट्रों और राष्ट्र प्रमुखों की इस बैठक को भी एक बड़ी कामयाबी माना जा रहा है। इस बैठक की कुछ सफलताएँ, कुछ विफलताएँ भी हैं। ये सफलताएँ कौन-कौन सी हासिल हुई हैं बताते हैं। दोनों पक्ष सैन्य संवाद, जो आपका सैनिक का संवाद होता है, डिस्कशन होता है, डायलॉग होता है, बहाल करने और अमेरिका में फेंटाइल ड्रग को आमद, है ना, रोकने के लिए मिलकर लड़ने के लिए सहमत हो चुके हैं। मगर तथाकथित चिप वॉर से लेकर <coughs> ताइवान जैसे पेचीदा मामलों में गतिरोध अभी भी बना हुआ है। अकेले प्रेस कॉन्फ्रेंस संबंध संबोधित करने आए जो बाइडन ने आखिरी हिस्से में एक सवाल का जवाब देते हुए उस विचार को दोहराया कि उनकी नज़र में शी जिनपिंग एक तानाशाह हैं। चीन के विदेश मंत्रालय ने इस टिप्पणी को गैर जिम्मेदार और राजनीतिक कथन बताया। चीनी मीडिया का कैसा रवैया रहा? चीनी मीडिया का रवैया सकारात्मक रहा। चीन के सरकारी प्रसारक चाइना सेंट्रल टेलीविज़न सीसीटीवी ने अपने रोज के संध्याकालीन बुलेटिन को दो तिहाई हिस्सों में शी जिनपिंग के सैन्य फ्रांसिस्को में टहलने को लेकर समर्पित कर दिया, जबकि 15 मिनट जो बाइडन के साथ उनकी बैठक को और 15 मिनट प्रमुख अमेरिकी कारोबारियों के कार्यक्रम में शी के संबोधन को दिए गए भाषण को। पीपल्स डेली अखबार में प्रकाशित लेख के हिस्से को पढ़ते हुए प्रेजेंटर ने कहा, बैठक सकारात्मक, विस्तृत और रचनात्मक थी। चीन और अमेरिका के रिश्तों में स्थिरता लाने के लिए यह एक नया शुरुआती शुरुआती बिंदु हो सकता है। और यह दिखाने की कोशिश करते हुए इस बैठक ने रिश्तों को फिर से पटरी पर लाने की भी कोशिश की है। सीसीटीवी ने यह फुटेज दिखाई जिसमें जो बाइडन ने सैन फ्रांसिस्को के पास फिलौली एस्टेट में गर्म जोशी से अभिवादन किया, welcome किया। पीपल्स डेली ने कल लिखा लिखा है ना, प्रकाशित किया कि बाइडन ने शी जिनपिंग को एस्टेट का दौरा करने का न्योता दिया था और खुद उन्हें उनकी कार तक ले गए। शुक्रवार को ग्लोबल टाइम्स में संपादकीय के इस लेख में बैठक की उपलब्धियों को बढ़ा चढ़ाकर दिखाते हुए लिखा गया कि हम सहयोग वाले विषयों की सूची लंबी करना चाहिए, करना चाहते हैं, करना चाहिए हमें <clears throat> और सहयोग का दायरा बड़ा करना चाहिए। ऐसा करके ही चीन अमेरिका रिश्तों को स्वस्थ, स्थिर और दीर्घकालिक दिशा में मोड़ा जा सकता है। अचानक बदल गए मीडिया के सुर। चीन के सरकारी मीडिया का सुर इस बैठक से पहले इस हफ्ते के शुरुआती दौर में काफ़ी चौंकाने वाले ढंग से बदल गया। आमतौर पर दोहराई जाने वाली अमेरिकी विरोधी बातें रोककर संवाद और सहयोग के संदेश को तवज्जो दी जाने लगी थी। सरकारी समाचार एजेंसी शिन्हुआ ने सोमवार को शी जिनपिंग की अमेरिकी लोगों के दोस्ती पर एक लेख प्रकाशित किया था। इसमें लिखा गया कि इस तरह के मैत्रीपूर्ण संबंधनों और संबंधों की मजबूती हमेशा से द्विपक्षीय संबंधों के प्राण शक्ति का स्रोत रही है और ऐसा अनुकूल और चुनौती भरे दोनों आ, समय हुआ है। इस लेख के साथ शी जिनपिंग की अमेरिका दौरे की तस्वीरें भी लगाई गई। चीन के सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म वीवो पर कई यूजर बैठक को लेकर लगातार अपडेट डाल रहे थे और दिन भर कई सारे संबंध संबंधित हैशटैग ट्रेंड कर रहे थे। Hashtag the U S retreat the it doesn't support Taiwan independence. America ने दोहराया कि वह ताइवान की स्वतंत्रता का संबंध समर्थन नहीं करता। कई घंटे तक वीवो पर छाया रहा। अन्य हैशटैग्स में दोनों नेताओं के बीच मुलाकात को केंद्र में रखा गया। यूजर्स निजी किस्म की बातों से काफ़ी उत्साहित थे, जैसे कि शी जिनपिंग को गोल्डन स्टेट वॉरियर्स की जर्सी तोहफे में दी गई। फिर शी को बाइडेन चीन में बनी होंग की कार के पास ले गए और उसे कहा कि ये बहुत खूबसूरत है। एक वीवो यूजर ने लिखा कि यह एक ऐतिहासिक पल है। एक अन्य ने सावधानी बरतते बरतते हुए लहजे में कहा कि मुझे उम्मीद है कि अमेरिका की करनी और उसकी कथनी एक जैसी होगी।
एक अन्य यूजर ने चीन में प्रतिबंधित एक्स, पहले ट्विटर हुआ करता था, लिखा, अगर उन्होंने कहा कि शी चीन के बादशाह हैं तो शी को यह अच्छा लगा होगा। कैलिफोर्निया बैठक के पाँच इंपॉर्टेंट बिंदु हैं, उन्हें देखते हैं। नंबर वन, जलवायु परिवर्तन से मिलकर लड़ेंगे दोनों देश। दोनों देश दुनिया के सबसे बड़े और सबसे ज़्यादा कार्बन इमिशन करने वाले देश हैं। दोनों ने जलवायु परिवर्तन, क्लाइमेटिक चेंज से निपटने के लिए कलम कदम उठाने पर सहमति जताई, लेकिन जीवाश्म बायोफ्यूल्स का इस्तेमाल रोकने पर सीधे कोई टिप्पणी नहीं की। सेकंड, फेंटानिल ड्रग की तस्करी रोकने के लिए साथ आएँगे। दोनों पक्षों ने कहा कि वे ड्रग तस्करी पर रोक लगाने के लिए सहयोग बढ़ाएँगे। चीन ने उन केमिकल कंपनियों के खिलाफ अभियान चलाने की बात कही जिनके चलते अमेरिका में अवैध फेंटानिल ड्रग ओवरडोज से मौतें हो रही हैं। इस ड्रग के कारण पिछले साल अमेरिका में लगभग पचहत्तर हज़ार लोग मर गए थे। थर्ड, सैन्य संवाद बहाल किया जाएगा। दोनों देशों ने अपनी अपनी सेनाओं के बीच संवाद बहाली पर सहमति जताई है। यह विषय अमेरिका की प्राथमिकताओं में से एक है। अमेरिका ने पिछले साल अमेरिका की एक प्रतिनिधि सभा में स्पीकर नैन्सी पेलोसी की ताइवान यात्रा के बाद यह संवाद तोड़ दिया था, मतलब डायलॉग खत्म कर दिए थे। फोर्थ वन, आगे भी वार्ता जारी रहेगी अच्छे संबंधों के लिए। दोनों देश सहमत हुए कि आगे भी वार्ताएं, डायलॉग्स होते रहेंगे। इसका संकेत इस बात से भी मिलता है कि ट्रंप ने शी जिनपिंग को डिक्टेटर तानाशाह कहा तो चीनी विदेश मंत्रालय ने इसकी कड़ी आलोचना की थी, लेकिन अपनी प्रतिक्रिया में बाइडन का नाम नहीं लिया। फिफ्थ, दोस्ती के दूत पांडा। अमेरिका के चिड़ियाघरों में चीन और ज़्यादा पांडा भेजेगा। पांडा को चीन राष्ट्रीय संपदा मानता है और दूसरे देशों से संबंध गहरे करने में पांडा का इस्तेमाल करता रहा है, जिसे पांडा डिप्लोमेसी के नाम से भी जाना जाता है। चीन ने संकेत दिए कि सैन डिएगो चिड़ियाघर करे करने के लिए पांडा भेजे जा सकते हैं। जय हिंद।